हलो दोस्तों नमस्कार इंडियन एर फोर्स अपने 36 राफेल फाइटर जेट को अपग्रेड करने जा रही है उसकी ताकत को और बढ़ाने जा रही है इसमें लगे यम आई सी ए आर यफ और यम आई सी ए आई आर मिसाइल को हटाने का फैसला किया है इस मिसाइल की रेंज 80 किल जो आज की हिसाब से ठीक नहीं है अब राफेल में अस्तर यम के वन और यस्तर यम के टू मिसाइल लगाए जाएंगी बाला कोट श्ट्राइक के समय मिराज 2000 फाइटर जेट ने आठ पाकिस्तानी जे अफ सत्र जेट के साथ डॉप फाइट की थी इस दोरान यम आई सी ए म मिसाइल की सीमित रेंज की वज़े से उन पर हमला करने में दिक्कत आई थी इसलिए इन फाइटर जेट में अस्तर मिसाइलों के इस्तमाल की बात की जा रही है अस्तर मिसाइल बियोंड विज्वल रेंज एर टू एर मिसाइल है यानि जहां पर पाइलेट की नजर नहीं ज सकती है ये मिसाइल वहां तक वार करने में सच्छम है जो कि अस्त्र मिसाइल का वनाने का कार भारत डानुमिक लिम्टेट करती है राफेल में अस्त्र यमकेवन की मिसाइल लगाई जाएंगी जबकि मिराज 2000 को हटा कर जब तेजा सीमकेटू फाइटर जेट आएंगे तो उन है फिलाल जो वारियंट मौजूद है वो 10 किलो मीटर से लेकर 110 किलो मीटर तक है जो कि सुकोई 30M के आई फाइटर जेट में अस्त्र मिसाइल लगाया जा चुका है ये अस्त्र मिसाइल को DRDO ने डिजाइन किया है बेयोंड बिजूल रेंज मिसाइल यानि जो वह ये मिसाइल हमरा करने में पूरी तरीके से सच्छम है अस्त्र मिसाइल की तीन वारियंट बनाई जा रहे हैं अस्त्र आई आर या 80 किलो मीटर की रेंज की होगी दूसरी अस्त्र यमके 2 इसकी रेंज 160 किलो मीटर होगी तीसरी अस्त्र यमके 3 इसकी रेंज 350 किलो मीटर होग कि इसे टार्गेट की तरफ छोड़ने के बाद बीच हवा में इसकी दिसा को बदला जा सकता है जो कि ये मिशाइलों की बहुत बड़ी कोभी होती है और एक ताकत भी होती है